कोविड के नए संक्रमित मिलने की रफ्तार बढ़ते ही सक्रिय मरीज बढ़कर 5,578 हो गए हैं, जबकि दिवाली के पहले यह तीन हजार उनासी पर थी। कुल रोगियों की तुलना में यह चार दशमलव नब्बे फीसदी है। शुक्रवार को 422 नए पॉजिटिव मिले और सात की मौत हो गई। अब तक कुल एक लाख तेरह हजार छह सौ इक्यावन पॉजिटिव व तीन हजार सात सौ चौदह की मौत हो चुकी है। लगातार बढ़ रहे मरीजों की वजह से जिला प्रशासन के साथ ही स्वास्थ्य विभाग की चिंताएं बढ़ गई है। संक्रमण पर अंकुश लगाने के लिए प्रशासन को एक बार फिर से पूरी ताकत लगानी पड़ेगी। शुक्रवार को मिले संक्रमितों में शहर के तीन सौ चौंतीस, ग्रामीण के सतासी और जिले के बाहर के एक है। मृतक में शहर के पाँच, ग्रामीण का एक और जिले के बाहर का एक है। 24 घंटे में जांच किए गए कुल नमूनों में से आठ दशमलव अट्ठाईस फीसदी नमूने पॉजिटिव आए। आज कुल पाँच हजार छियानवे नमूने जांच किए गए। इनमें से चार हजार दो सौ बावन शहर के और आठ सौ चौवालीस ग्रामीण के हैं। अब तक कुल आठ लाख पाँच हजार पाँच सौ तीन नमूने जांचे जा चुके हैं। शुक्रवार को दो सौ बासठ मरीज स्वस्थ हुए। इसके साथ ही स्वस्थ होने की दर इक्यानवे दशमलव तिरसठ फीसदी हो चुकी है। कुल एक लाख चार हजार तीन सौ निन्यानवे मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। शुक्रवार को निजी लैब में सर्वाधिक एक सौ चौदह नमूने पॉजिटिव आए। इसके अलावा एंटीजन टेस्ट में उन्नीस, एम्स की लैब में पंद्रह, मेडिकल की लैब में नब्बे, मेयो की लैब में बहत्तर, महफूज की लैब में तेईस, निरी की लैब में बयालीस, नागपुर विश्वविद्यालय की लैब में सैंतालीस नमूने पॉजिटिव आए।